अगर अपने ही पैर पर कुल्हाड़ी मारने का कोई एग्जाम्पल होता तो शायद वो मालदीव के राष्ट्रपति मोहम्मद मुइज्जू होते। जिस तरीके से उनकी सरकार के तीन उपमंत्रियों ने भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और भारत पर अपमानजनक टिप्पणियां की, उसके बाद उनकी सरकार पर यह भारी पड़ता नजर आ रहा है। बताया जा रहा है कि जल्द वहां के राष्ट्रपति मोहम्मद मुइज्जू के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव आ सकता है। क्या है पूरी रिपोर्ट, चलिए जानते हैं। भारत की ताकत को नजरअंदाज करना मालदीव के राष्ट्रपति मोहम्मद मुइज्जू पर भारी पड़ सकता है। पहले ही मालदीव का विपक्ष भारत के साथ रिश्तों में खटास लाने के लिए वहां की सरकार को दोषी ठहरा रहा है और अब वो राष्ट्रपति मुइज्जू के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाने की तैयारी में है। मालदीव के राष्ट्रपति मोहम्मद मुइज्जू को हटाने की पहल वहां के संसदीय अल्पसंख्यक नेता अली अजीम ने की है। उन्होंने मालदीव के नेताओं से मुइज्जू को कुर्सी से बेदखल करने में मदद करने की गुजारिश की है। अली अजीम ने कहा कि हमारी मालदीवियन डेमोक्रेटिक पार्टी मालदीव की विदेश नीति में स्थिरता बनाए रखने के लिए प्रतिबद्ध है। हम किसी भी पड़ोसी देश को विदेश नीति से अलग थलग नहीं करने देंगे। उन्होंने अपनी पार्टी के शीर्ष नेताओं से पूछा है कि क्या वो राष्ट्रपति मुइज्जू के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाने के लिए तैयार हैं। भारत से पंगा लेना मालदीव पर भारी पड़ सकता है। बड़ी तादाद में भारतीय पर्यटकों की बुकिंग कैंसिल होने और ट्रैवल कंपनियों के विरोध के बाद अब मालदीव की टूरिज्म एसोसिएशन ने भी अपनी मंत्रियों के बयान की आलोचना की है। Maldives association of tourism industry ने बयान जारी करते हुए भारतीय प्रधानमंत्री और भारत के लोगों के खिलाफ अपने मंत्रियों की टिप्पणी की कड़ी निंदा की है। मालदीव टूरिज्म एसोसिएशन ने आगे कहा कि भारत हमारा निकटतम पड़ोसी और सहयोगी है। इतिहास में जब भी हमारा देश संकट से घिरा तो सबसे पहले भारत की तरफ से ही प्रतिक्रिया आई। भारतीय प्रधानमंत्री पर बयानबाजी के बाद मालदीव के पूर्व उपराष्ट्रपति अहमद अदीब का भी बयान आया। उन्होंने मालदीव की सरकार से कहा कि उन्हें भारत से माफी मांगनी चाहिए। अदीब ने कहा कि राष्ट्रपति मुइज्जू को पीएम मोदी के पास जाकर इस राजनयिक संकट को सुलझाना चाहिए। उन्होंने आगे कहा कि भारतीय नेताओं के खिलाफ अपमानजनक टिप्पणी स्वीकार लायक नहीं है। दरअसल इस पूरे मामले की शुरुआत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लक्षद्वीप दौरे के बाद हुई थी। पीएम मोदी ने लक्षद्वीप का दौरा करने के बाद इसकी तस्वीरें सोशल मीडिया पर शेयर की थी। इसके साथ ही उन्होंने भारतीयों से अपील की थी कि वो इस आइलैंड पर घूमने का प्लान जरूर करें। इसके बाद मालदीव की युवा सशक्तिकरण मामलों की उप मंत्री मरियम शिउना ने पीएम मोदी के पोस्ट पर आपत्तिजनक टिप्पणी की थी। हालांकि ट्वीट की आलोचना होने के बाद उन्होंने इसे डिलीट भी कर दिया था।